हेलो फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल Digital Topic में आपका स्वागत है। गाइस, यदि आप भी अपने घर बैठे अपने Aadhar Card Se अपने पैन कार्ड को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल सही वीडियो पे आए हैं, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप अपने Aadhar Card Se अपने पैन कार्ड को कैसे डाउनलोड करेंगे। और हाँ गाइस, मैं आपको पहले ही बता दूं, यहाँ पे जो Aadhar Card Se Pan Card download होता है ये सिर्फ उन्हीं का होता है जिनका इंस्टेंट पैन कार्ड बना हुआ होता है, यानी जिनका PAN card e filing website से बना हुआ होता है। तो गाइस चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। और हाँ, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। जहां पे वीडियो का लॉन्ग प्रोसेस हुआ है मैंने वहां पे खुद ही वीडियो को स्किप कर दिया है। तो गाइस चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो अभी जैसा कि आप देख सकते हो मैं अपने मोबाइल के मेन ब्राउजर में आ चुका हूं। गाइस आपको भी सिंपली अपने मोबाइल के मेन ब्राउजर में आ जाना है और फिर आपको गूगल सर्च बार में टाइप करना है ई फाइलिंग पैन कार्ड। जैसा कि आप देख सकते हो मैं ऊपर टाइप कर चुका हूं। जब आप इतना टाइप कर देंगे तो आपको सिंपली सर्च पर क्लिक कर देना है। और अभी जैसा कि आप देख सकते हो मेरे सामने नेक्स्ट पेज आ चुका है। गाइस अब आपको ऊपर ही income tax dot G O V dot in नाम से एक वेबसाइट दिख जाएगी, जो कि इनकम टैक्स की ऑफिशियल वेबसाइट है। अब आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना है। और अभी जैसा कि आप देख सकते हो मेरे सामने नेक्स्ट पेज आ चुका है। गाइस इस वेबसाइट का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो सीधा इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। अब आपको अपने Aadhar Card Se अपने पैन कार्ड को डाउनलोड करने के लिए सिंपली नीचे स्क्रॉल करना है। अब आपको यहाँ पे नीचे बटन मिल जाता है इंस्टेंट ई पैन, जैसा कि मैं इसे हाईलाइट भी कर रहा हूँ। अब आप सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देंगे। और अभी जैसा कि आप देख सकते हो मेरे सामने नेक्स्ट पेज आ चुका है। गाइस अब आपको सिंपली नीचे स्क्रॉल करना है और अब आपको यहाँ पे नीचे दो ऑप्शन मिल जाते हैं। पहला मिल जाता है गेट न्यू ई पैन, आप यहाँ पे क्लिक करके अपना 10 मिनट में न्यू पैन कार्ड बना सकते हैं। और दूसरा ऑप्शन मिल जाता है आपको चेक स्टेटस डाउनलोड पैन का। गाइस यहाँ से आप अपने पैन कार्ड का स्टेटस चेक कर सकते हैं और यदि आपका पैन कार्ड बन चुका है तो आप यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो अब आपको अपने Aadhar Card Se Pan Card download करने के लिए यहाँ पे बटन मिल जाता है साइड में कंटिन्यू का। अब आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। तो अभी आप देख सकते हो मेरे सामने नेक्स्ट पेज आ चुका है। और अब आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है आधार नंबर का। गाइस अब आप यहाँ पे अपने आधार कार्ड के नंबर को फिल कर देंगे। तो अभी जैसा कि आप देख सकते हो मैं यहाँ पे अपने आधार कार्ड के नंबर को फिल कर चुका हूँ। इसके बाद आपको नीचे बटन मिल जाता है कंटिन्यू का। अब आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। और अभी जैसा कि आप देख सकते हो मेरे सामने नेक्स्ट पेज आ चुका है। और गाइस यहाँ पे लिखा है ओटीपी वैलिडेशन। अब गाइस आपके Aadhar Card में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा उस पर आपको एक छह अंकों का ओटीपी गया होगा, जो कि आपको यहाँ पे नीचे फिल कर देना है। जैसा कि यहाँ पे लिखा है एंटर द ओटीपी। अब आप यहाँ पे ओटीपी को फिल कर देंगे।
और अभी जैसे कि आप देख सकते हो मैं यहाँ पे अपने ओटीपी को फिल कर चुका हूँ। गाइस जब आप यहाँ पे अपने ओटीपी को फिल कर देंगे तो आपको एक बार चेक कर लेना है कि आपका ओटीपी सही है या नहीं। इसके लिए आपको साइड में ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पे आइज़ का, जैसे कि मैं इसे हाईलाइट भी कर रहा हूँ। आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो आपका ओटीपी आपके सामने शो हो जाएगा। और अभी जैसे कि आप देख सकते हो मैं यहाँ पे आइज़ पर क्लिक कर चुका हूँ। और गाइज़ मैंने जो अपने ओटीपी को फिल किया है, वो मेरे सामने आ चुका है। अब आपको एक बार अपने ओटीपी को चेक कर लेना है। और फिर जब आप अपने ओटीपी को चेक कर लेंगे, इसके बाद आपको नीचे बटन मिल जाता है कंटिन्यू का। अब आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। और अभी जैसा कि आप देख सकते हो मेरे सामने नेक्स्ट पेज आ चुका है और अब आपको यहाँ पे पहला बटन मिल जाता है व्यू ई पैन का। गाइस यदि आप अपने पैन कार्ड का व्यू देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं और दूसरा बटन मिल जाता है आपको डाउनलोड ई पैन का। तो अब मैं अपने पैन कार्ड को डाउनलोड करने के लिए सिंपली इस पर क्लिक कर देता हूँ। और अभी जैसे कि आप देख सकते हो मेरे पैन कार्ड की पीडीएफ डाउनलोड हो चुकी है। अब आपको नीचे बटन मिल जाता है ओपन का। अब आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। और अभी जैसा कि आप देख सकते हो मेरा पैन कार्ड मेरे सामने खुलकर आ चुका है। तो गाइज़ आप इस तरह से कुछ स्टेप फॉलो करके घर बैठे ही अपने Aadhar Card Se अपने pan card को डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी फ्री ऑफ़ कॉस्ट। तो गाइज़ कैसी लगी वीडियो? वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना। और गाइज़ जैसा कि आप देख सकते हो मेरे पैन कार्ड पे यहाँ पे एक पीले कलर का क्वेश्चन मार्क बना हुआ आ रहा है, जैसा कि मैं आपको जूम करके भी दिखा देता हूँ। और अभी जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा है सिग्नेचर नोट वेरीफाइड। गाइज़ यदि आपके पास कंप्यूटर लैपटॉप है तो आप इसे आसानी से वेरीफाई कर सकते हैं, लेकिन गाइज़ यदि आपके पास कंप्यूटर लैपटॉप नहीं है और आप इस क्वेश्चन मार्क का अपने मोबाइल से ही सोल्यूशन चाहते हैं तो मैं उसके ऊपर पहले ही वीडियो बना चुका हूँ। वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा और ऊपर आई बटन में दे दूँगा, आप जहाँ चाहे वहाँ से देख सकते हैं और इस क्वेश्चन मार्क का सोल्यूशन पा सकते हैं। और हाँ गाइस, यदि वीडियो को देखने के बाद आपके मन में कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव है, कोई क्वेरी, कोई डाउट है, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम आपकी कमेंट का पूरा जवाब देंगे। तो गाइज मिलते हैं किसी ऐसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।